नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे घ्रैनिर्मार्ण भूमी पूजन नीप पूजन सुम्भूरत सितंबर 2020 के बारे में दोस्तों ग्रैनिर्माण नीम पूजन या भूमी पूजन करते समय कई बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है ग्रैनिर्माण के लिए सही तिति का होना जरूरी है नक्षतर का होना और बार का होना जरूरी है इसके बाद आपकी रासी और लगन क्या है? लगन और रासी के अनुसार ही नक्षद और तिति का चैन करना चाहिए फिर भी मूरजचक्र के अनुसार निम्गे के नक्षद तिति, महा और सुम लगन करने में करने चाहिए सबसे पहली दिनांख है दो सितंबर दो हजार बीस दिन बुदबार रहेगा तिती पूर्डीमा तिती रहेगी और नक्षत्र सत भिशा नक्षत्र रहेगा इसके बाद 4 सितंबर 2020 दिन शुक्रबार तित्थी दुतिय तित्थी और नक्षत्र उत्रा भादरपग नक्षत्र रहेगा इसके बाद ग्रेन इर्मान या भूमी पूजन की तिती है 10 सितंबर 2020 दिन गुरु बार तिती अश्टमी तिती और नक्चतर रोही नक्चतर रहेगा और हमारी आखरी तिती है 14 दिसम्बर दिन सौंबार रहेगा तिती 12 दिती रहेगी और नंक्षतर पुष्य नंक्षतर रहेगा तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी जिसमें हमने आपको बताया ग्रेन रिमान भूमी पूजन नीप पूजन के सुमूरत के बारे में उम्मीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी फिर मिलते हैं नई जानकारीों के साथ अब तक के लिए जैश्री राम